तो मेरे प्यारे बच्चों, फिर से हमारे स-, आ, हमारे पास में JEE, two thousand twenty three, twenty fifth June में आया हुआ क्वेश्चन जो कि VISCOSITY से रिलेटेड है। अभी हम VISCOSITY की बात कर रहे हैं, पहले VISCOSITY के कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा हम रिवाइज कर लेते हैं। हमको पता है VISCOSITY वैसा ही होता है जैसा कि, आ, सॉलिड में दो सरफेस के बीच में फ्रिक्शन फोर्स काम करता है, ऐसे ही विस्कस फोर्स दो लेयर के बीच में, किसी फ्लूइड की दो लेयर के बीच में विस्कस फोर्स काम करता है। और विस्कस फोर्स किस पर डिपेंड करता है? वेलोसिटी ग्रेडियंट पे डिपेंड करता है। किस पर डिपेंड करता है? वेलोसिटी ग्रेडियंट पे डिपेंड करता है। हमने फार्मूला देखा viscous force is equal to eta A into velocity gradient delta V by delta Y. उसी से रिलेटेड हमारे पास में 2023 25 जून में आया हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन में गिवन है the velocity of upper layer of water in a river is 36 kilometre per hour. मतलब, अ, अगर हम एक रिवर की बात करें तो सबसे अपर लेयर जो है उसका velocity v equal to 36 kilometre per hour given है। और ये वैल्यू आपको पता होना चाहिए कि इसको हम 10 मीटर पर सेकेंड भी लिख सकते हैं। फाइव बाई एटीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो 10 मीटर पर सेकेंड आएगा। यहाँ पर आगे गिवन है shear stress, shearing stress between the horizontal layer of water is ten raised to power minus 3 newton per meter square given है। Shearing stress मतलब यहाँ से F by A का वैल्यू उनको गिवन है, F by A shearing stress इसे हम कहेंगे। क्या कहेंगे? Shearing stress, shearing stress यही होता है ना shearing stress। अगर ये shearing stress का कॉन्सेप्ट आपको पता नहीं है तो आपको इलास्टिसिटी में shearing stress का कॉन्सेप्ट देखना पड़ेगा। Shearing stress जो है वो यहाँ पर F by A का वैल्यू गिवन है और वो गिवन है ten raised to power minus three. तो यहाँ इस फार्मूले से अगर हम F by A का वैल्यू देखेंगे तो eta delta Y by delta V मिलेगा। आगे देखते हैं the depth of river is, हमको फाइंड करना है। मान लेते हैं डेप्थ रिवर का डी है। ओके, कोफिशिएंट ऑफ VISCOSITY यहाँ पर ten raised to power minus two दे रखा है, तो यहाँ पर F by A is equal to eta V by D हम लिख सकते हैं। वेलोसिटी ग्रेडियंट कितना होगा? अपर लेयर का वेलोसिटी v और लोअर लेयर का वेलोसिटी 0, तो डेल्टा v जो होगा वो होगा v माइनस जीरो, और डेल्टा y कितना होगा? डेल्टा y होगा d, है ना। तो यहाँ पर हम सारी वैल्यूज पुट करेंगे। इसका value ten raised to power minus three दे रखा है और यहाँ पर ten raised to power minus two दे रखा है। VISCOSITY यहाँ पर ten raised to power minus two pascal second दे रखा है। वेलोसिटी यहाँ पर 10 है और d हमको फाइंड करना है। तो d का वैल्यू फाइंड करने के लिए d is equal to ten raised to power minus two into ten divided by ten raised to power minus three, ऊपर जाके ये 1000 हो जाएगा, या फिर हम यहाँ पर 100 मीटर डायरेक्टली लिख सकते हैं। कितना लिख सकते हैं? 100 मीटर। तो यहाँ पर हमारा आंसर आने वाला है 100 मीटर। कितना आएगा? 100 मीटर। ठीक है, बड़े इजी क्वेश्चन आते हैं, अगर बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो आप देखेंगे बहुत सारे क्वेश्चन आप बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हैं।